दोस्तों क्या आपको पता है कि जिस तरीके से हीट बर्म्स होता है ना जो हम जल जाते हैं आक से उसी तरीके से कोल्ड बर्म्स भी होते हैं मतलब आप ज्यादा ठंडा चीज चुओगे ना तो आपका हाँ जल जाएगा ये इसकिन के फ्रीज होने से जस्त पहले होता है